अपना परिचय बता दें और आज ये एग्जीबिशन जो रखा गया है इसकी इसकी कितने दिन का है और इसकी खास विशेषताएं क्या है जो आज ये एग्जीबिशन रखा गया है।
परिचय मैं देता हूँ सर, परिचय आप नहीं देना चाहिए।
हाँ हाँ ठीक है।
आज हमारे लिए बड़ी सौभाग्य की बात है कि एक बहुत ही माने हुए कलाकार, शिल्पकार श्री उत्तम पाचारने का यहाँ पर एग्जीबिशन हो रहा है। इनका काम इतना सुरेख और इतना बढ़िया है कि काम देख के ही आप समझ सकते हैं कि कलाकार की क्या भावना है। श्री उत्तम पाचारने आज ललित कला एकेडमी के संचालक हैं, अध्यक्ष हैं और हमारे देश के लिए ये बहुत बड़ी बात है। हमारे देश के लिए ये काफ़ी हर प्रांत में खुद जाते हैं और कला को बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित यंग कलाकार लोगों को करते हैं। आपका ये बड़ा सौभाग्य है कि आज ये हमारे साथ हैं और आज आपको ये अपने कला के बारे में और कला के द्वारा आपका मार्गदर्शन करेंगे। उत्तम पाचारने जी।
नमस्कार। राष्ट्रीय ललित कला एकेडमी का परिचय देने से पहले मेरे इस एग्जीबिशन के बारे में पहले दो शब्द कहूँगा। इस प्रदर्शनी का मेरा ये विषय रहा, मैं खुद इंसान हूँ, इसलिए मेरी ज़रूरतें क्या है और मैं ऐसा क्यों सोचता हूँ। मुझे ऐसा लगता है सभी प्राणी, पशु, पक्षी हमारे साथी है। ये सृष्टि उनके सिवा अधूरी है। मॉडर्नाइजेशन के साथ कंक्रीट के जंगल में ये जो भाईचारा, ये रिलेशनशिप, ये हमारा जो संवाद है, ये टूटते जा रहा है। इसके प्रतीक में हर स्कल्पचर में मैंने अलग अलग विषय के साथ मेरा स्कल्पचर जोड़ा है। आप उस नज़रिए से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जैसे शिव पार्वती का एक नाता है, नंदी ये उनका वाहन है और नंदी ये सारथी है। या हमारे आंगन में आने वाला हर पंछी हमारे जीवन का एक अंश है, चाहे वो चिड़िया हो, वो पैरट है या कोई कौवा है, ये हमारे संस्कार के नज़दीक है, काव्य में आते हैं। हमारे बच्चों के संस्कार में हम बताते हैं कि ये क्यों चीज़ें हैं हमारे जीवन की। कई बारे में हमको इसका पता चलता है, ये जब नहीं होते तो हम अस्वस्थ होते। क्यों? वो एक सृष्टि का ही पार्ट है। और ये हर एक मेरे स्कल्पचर में आप देखेंगे वो कुछ बर्ड के स्कल्पचर है। मैं अभी बता रहा था कि हम लोग अंडमान गए थे, जब मैंने वहाँ स्वतंत्र ज्योत बनाया और वहाँ एक फांसी देने की जगह थी, वहाँ पे जो नौका थी वो नौका पे एक महिला थी और वो पंछी के लिए कुछ दाने लेके हाथ में जा रही थी। जैसे किनारा नज़दीक आ गया तो उन्होंने अपना बैग खोलना चालू किया तो करीबन बीस पच्चीस पंछी अलग अलग जाति के उसके कंधे के ऊपर आके बैठे। आज मेरे दो स्कल्पचर है, जो पंछी है मतलब उसके अपने बच्चे जैसे चिपक के बैठे हैं। ये रिलेशनशिप होता है, ये जीवन होता है। तो ये नंदी यानी भगवान शिव जी का ही नंदी है। हर किसान के द्वार में उसका खेती करने वाला साथी, हमें धान देने वाला नंदी, खेती को पानी देने वाला नंदी, उसकी देखभाल हम लोग जब उसकी ज़रूरत पूरी हो जाती है तो उसको जाके बाजार में बेच डालते हैं। कहाँ मानवता जाती है, ये सवाल खड़ा करता है मेरा स्कल्पचर। इस एंगल से आप देखेंगे तो नेचर में जो हमारा जो रिलेशन है सृष्टि के साथ में, वो साथ में चलना चाहिए, तभी इसकी परिपूर्णता है। दूसरा विषय ललित कला एकेडमी का। ललित कला एकेडमी के इस देश में पूर्णता छः और ऐसे ग्यारह अप टू इलेवन ऐसे पांच केंद्र है। ललित कला एकेडमी का सेंटर दिल्ली में है। राष्ट्रीय प्रदर्शनी जी का प्रदर्शनी का पेंटिंग, स्कल्पचर, ग्राफिक का प्रमोशन के लिए राष्ट्रीय प्रदर्शन होता है, उसका आयोजन हर साल करना, राष्ट्रीय स्कॉलरशिप का आयोजन हर साल करना, चुनाव करना, अच्छे वर्क के लिए उनको स्कॉलरशिप देना, हर तीन साल के बाद एक त्रैवार्षिक भारत की प्रदर्शनी करना जिसमें देश दुनिया के तीन सौ चार सौ आर्टिस्ट सम्मिलित होते हैं, तो अपने देश से पाँच सौ सात सौ आर्टिस्ट एक साथ में आते हैं। लास्ट ईयर से मैंने ट्राइबल नेशनल प्रदर्शनी बनाने का एक उद्दिष्ट प्राप्त किया है और मुझे ऐसा लगता है हमारी जो जनजाति की जो कलाकृतियाँ है वो कलाकृति हमारी देश की पहचान है, उसके जो विषय है ये हमारे संस्कृति की धरोहर है। और आज हम आधुनिक आधुनिकता के नाम के ऊपर अगर दौड़ते हैं, पीछे मुड़ के देखिए, उनका हर विषय जो है जमीन से जुड़ा हुआ है। अलग विविधता है, अलग माध्यम है, अलग अलग कलर वो बना के काम करते हैं। ये देश का रियली रियली पुराना आर्ट कल्चर है। इसी के लिए ललित कला एकेडमी ने विशेष रूप से इस साल हम लोग उन आर्टिस्ट लोगों को भी अवार्ड देंगे जो ट्राइबल आर्टिस्ट आते हैं। मुझे ऐसा लगता है ग्राफिक की बेनाली भी इस साल में हमने आयोजन का तय किया है और त्रैवार्षिक भारत का भी काम आगे जा रहा है।
यहाँ पे महाराष्ट्र में जो ललित कला एकेडमी का केंद्र की बात हम बार हर बार कर रहे हैं, कोई भी अवस्था में मेरे कार्यकाल में मैंने ये आर्टिस्ट, महाराष्ट्र के आर्टिस्ट को प्रॉमिस किया है कि मेरे ही कार्यकाल में राष्ट्रीय ललित कला एकेडमी की शाखा मुंबई में होगी और उसी के लिए सभी कलाकारों का जो आग्रह है, उनकी जो ताकत है, और महाराष्ट्र में करीबन दो सौ ढाई सौ से ज़्यादा आर्ट कॉलेज है जिसका संचालनालय हमारे डायरेक्टर साहब करते हैं। मुझे ऐसा लगता ये सब ताकत जो कला क्षेत्र की है एक साथ आ जाती है तो सरकार जो फैसिलिटीज़ है, ज़मीन है वो दे देगी और उसके लिए जो लगने वाला फंड है वो केंद्र सरकार से आएगा। मुझे ऐसा लगता है मेरे प्रदर्शन के साथ में भी मेरा ही एक ड्यूटी है कि इस क्षेत्र की कला को आगे ले जाना, इस क्षेत्र के कला संस्था के रूप में रीजनल सेंटर की निर्मित करना और उसमें मैं सफल होऊंगा ऐसा मैं आशा करता हूं और आपको सबको बहुत धन्यवाद देता हूं।
उत्तम जी, ये जहांगीर आर्ट्स में हो रहा है ये प्रदर्शनी और कितने दिन का है और चैलेंज रहा क्या यहाँ पे करना, क्योंकि लोगों का मानना है ऐसा है कि जहांगीर आर्ट में शो करना हर किसी की बस की बात नहीं, उत्तम जी कर सकते हैं, बाकी और कोई नहीं कर सकता।
बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का आपने नाम सुना है, अठारह सौ अट्ठासी में जिसकी स्थापना यहाँ मुंबई में हुई थी, वहाँ से लेके बॉम्बे आर्ट सोसाइटी आज तक कला क्षेत्र में बड़ा काम कर रही है। इसी जहांगीर आर्ट गैलरी में हमारा एक छोटा सा ऑफिस है। मैं तेईस साल इस ऑफिस में बैठता था। तो यहाँ प्रदर्शनी के लिए जो लंबी कतारें लगती है, क्वालिटी कंट्रोल होता है, हर एक को लग सक लगना बहुत स्वाभाविक है कि मुझे यहाँ गैलरी मिलना चाहिए, लेकिन हर चीज़ में जैसे क्राइटेरिया होता है वैसे आर्ट का जो क्राइटेरिया होता है उसके लिए सिलेक्शन होता है, सिलेक्शन कमेटी है, कमेटी के अंतर्गत जिनको सिलेक्शन मिलता है वो लोग यहाँ एग्जीबिशन कर पाते हैं। उनमें से मैं भी एक हूँ, मुझे यहाँ बहुत पुराना अनुभव है, कई एग्जीबिशन मैंने यहाँ किए हैं और डेफिनेटली अभी ललित कला, लेकिन मेरे लिए दुनिया का सबसे आर्ट गैलरी यही जहांगीर आर्ट गैलरी का ऑडिटोरियम हॉल है और मुझे भी ये पाँच साल के बाद मिला है। तो सबूरी का फल मीठा होता है, आज इसी वजह से हम लोग साथ में आ गए हैं और मैं डायरेक्टर साहब को धन्यवाद देता हूँ, हमारे कला संचालक यहाँ पे आ गए और हमें इनका आशीर्वाद मिला। धन्यवाद।
उत्तम जी, आखिरी सवाल चलते चलते, राम नाईक जी और आपका रिलेशन बहुत गहरा है, ये पता है, दुनिया को पता है।
जी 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 जी।
आ, बहुत शुरुआती दौर में जब उन, उन वो मिले थे आपको तो एक गोराई बीच के गांव में छोटे से, जी जी हाँ, थोड़ा सा हिस्ट्री बताएं उसका।
हाँ, मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ ऐसा है कि बम्बई में हर आदमी तो नहीं रहता था पहले।
जी
मैं जब गोरेगांव के शासन के वसतिगृह में पढ़ता था और मेरा पढ़ाई J J school of art में पूरा जब हो गया तो फिर रहने के लिए आसरा तो गवर्नमेंट हॉस्टल नियम से छोड़ना पड़ा, तो मैं वो गोराई रोड पे मेरे पेरेंट्स रहते थे।
एक दिन वो गोराई रोड के ऊपर एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया। वो दिन रामनवमी का था सच्चाई में, और मरने वाले तीनों भी राम, लक्ष्मण और सीता नाम के मेरे ही गांव के तीन अभागी लोग थे। आज भी वो घटना मुझे कभी भी याद आती है तो कल हो गई है ये याद आती है। राम नाईक जी वो घटना का अवलोकन अवलोकन करने के लिए, लोगों को सहायता करने के लिए उस रोड पे आए थे और उन्होंने आ, सभी को सभी को मार्गदर्शन किया। आ, बहुत अर्ली डाउन, चार बजे एक्सीडेंट हुआ था, पाँच बजे राम नाईक जी आके वहाँ बैठे। मेरे पिताजी की जो हट थी उसके बाजू में थे और वो बाहर कुर्सी डाली थी, वहाँ राम नाईक जी आके बैठे थे। मैं रूम में सोया था और जब उनको पता चला कि ये लड़का जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में पढ़ता है, आर्टिस्ट है, पढ़ा लिखा हुआ है, तो राम नाईक जैसे सहृदयी पर्सन नेचुरली है जुड़ जाना स्वाभाविक था। तो बोरीवली में जो विवेकानंद की प्रतिमा बनी तभी तो राम नाईक जी ने जानबूझ के वो काम विवेकानंद के प्रतिमा का मुझे दे दिया। और आ, उसी वक्त के जो सर संचालक संघ के भाऊराव देवरस जी थे, वो उद्घाटन के लिए, वो प्रतिमा के लिए आए थे। और मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरे ज़िंदगी में एक टर्निंग पॉइंट था। रामभाऊ के साथ जुड़ना, एक अच्छा परिवार मिला, उसके साथ मैं जनसेवा बैंक के जुड़ा, जो आज भी जनसेवा बैंक के संचालक के रूप में काम कर रहा हूँ। और बार बार उत्तर प्रदेश में राम नाईक जी आ, जब राज्यपाल बन के गए तो मैंने वहाँ मेरठ में विवेकानंद की एक बारह फुट हाइट की प्रतिमा बनाई। मैंने लखनऊ में भव्य ऐसा चौदह फुट हाइट का यूनिवर्सिटी में छत्रपति शिवाजी का एक अश्वारूढ़ प्रतिमा लगाया और दीनदयाल जी की गोरखपुर में एक प्रतिमा लगाई जो बारह फुट से भी बड़ी है और वो आगरा में भी उतनी बड़ी प्रतिमा लगाई और रायबरेली में ज्योतिराव फुले की एक प्रतिमा लगाई और लखनऊ में एक मध्य कमान का ऑफिस है, प्रांगण है, और वहाँ पे आ, जो देश के प्रति लड़ते लड़ते परमवीर चक्र प्राप्त हो गए, उनके सम्मान में वहाँ उठाव शिल्प की एक माला बनाई है, तीन मूर्तियाँ बनाई गई है, उठाव शिल्प के पैनल बनाए हैं, वो वहाँ पे बनाए गए हैं। तो ये काम करते वक्त मुझे उत्तर प्रदेश देखने को मिला।
रामभाऊ जब रिटायरमेंट के टाइम पे आ गए हैं तो आखिरी दो महीना पहले सत्रह तारीख को हमने विवेकानंद की एक भव्य प्रतिमा की आ, वहाँ स्थापना की और बहुत कुछ वहाँ मैंने काम किया है। मुझे ऐसा लगता है कि जिन जिन्हों भी रामभाऊ को देखा है, पहचाना है, इसी तरह से समर्क भाव और अनुभव आपने भी पाया होगा। उनकी याद जब आती है तो एक गुरु के रूप में आती है। धन्यवाद।
Thank you, thank you so much.
Thank.